माइसल प्रितिका और आज की प्राक्किस में हम करने वाले अपने पित को कंट्रोल करने वाले कुछ योग आसनास अगर आपके शरीर में वात, पित या कफ इन तीनों चीजों में कोई भी एक चीज अन्बालेंस होती है तो कई तरह की परिशानिया होने लगती है जैसे की चुड़ चुड़ा पन होना, जादा तर भूपना लगना, शरीर में कई तरह के चेंजेज होने शुरू हो जाते है यह आपके पित, वात या कफ के बिगड़ने की वज़े से होता है तो आज की प्रैक्टेस में आप अपने पित को कैसे कंट्रोल करेंगे थूदा योग आसनास, आज में वो सारे आसनास आपके साथ शेयर करने वाली हो तो अपने पित को कंट्रोल करने के लिए आप ये सारे आसनास अपने द्यानिक जीवन में रोज आड़ करें जिससे आपके पित कंट्रोल रहते हैं और साथी साथ अगर आप मेरे पेच पे नहीं हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्रीब जरूर करें यूट्यूब पे मुझे देख रहे हैं तो उसे फॉलो जरूर करें चलिए आज की आसनास में हम सीखेंगे अपने पित को कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं तो आज का जो सबसे पहला आसनास है इसे हम कहते हैं मर्जारिय आसना बितनी आसना जो आपकी शरीर में पित को कंट्रोल करने में हेल्प करता है इसे करने के लिए आप अपने दोनों नीज को इस तरीके से ड्रॉप कर लीजे शोल्डर लेबल पे आप अपने हाथों को रखे गहरी लंबी सांस लेते वे आप अपने नेक को अंदर की तरफ मोरेंगे पीट को उपर की तरफ उठाए और फिर सांस शोड़ते वे आप अपने नेक को ऊपर की तरफ लेकर जाएएगा बली को अंदर की तरफ खीचे फिर से गहरी लंबी सांस लेजे और अपने पीट को ऊपर की तरफ उठाए सांस छोड़ते वे अपने पीट को अंदर की तरह और अपने नेट को स्प्रेच कर लें दो से तीन बार हम इस रिपिटेशन को करेंगे क्योंकि यह हमारे पित को कंट्रूल करने में हेल्प करते है कि काफिया अच्छा आसना माना भी जाता है योग में जो आपके स्पाइन को फ्लेक्सिबल करते हैं अगर आपके शरीर में पित बढ़ा हुआ है तो आप इस तरह के योग आसनास रेगुलर करें यह रिलम्दी सांस लीचे नेक को उपर की तरफ और सास शोड़ती वे अपने नेक को अंदर की तरफ अब हम बढ़ेंगे अपने दूसरे आसनास की करते हुए हातों को इस तरीके से फैला लेंगे हैड को आप अपने जमीन पर लगाएं नॉर्मल ब्रीधिंग करते हुए आप अपने पूरे शरीर को डिला छोड़ दीजे नॉर्मल ब्रीधिंग पूरा शरीर डिला बिल्कुल हलके से अपने शरीर को शिशांक आसना में रिलक्ट करेंगे ये एक ऐसा आसना है जो आपके पूरे शरीर को शांत और इस्थिल करते है दीरे से अपने हेट को उपर की तरफ ले आए और आपकी जो लेफ्ट लेग है आप इससे सामने ले आए हम अपने अगले अगले आसनास की तरफ बड़ रहे जो है चंदर नमस्कार में अपने लफ लेक को सामने लेएंगे और अगर आप विग्टिर है तो